हेलो दोस्तों, BRICS का नाम तो आपने सुना ही होगा। 2001 में एक अर्थशास्त्री थे इंग्लैंड के, उन्होंने इस BRICS का जो कॉन्सेप्ट दिया, उन्होंने कहा जो दुनिया में जो ज़्यादा विकासशील देश हैं उनका अगर एक ग्रुप बन जाए तो ये आर्थिक रूप से और इकोनॉमिक रूप से पूरे विश्व के विकास में सहायक होगा। अब 2001 की इस परिकल्पना को साकार किया गया 2006 की एक मीटिंग में। ब्रिटिश अर्थशास्त्री जिम ओ नील ने जो अपना शोध पत्र प्रकाशित किया था, उस शोध पत्र का नाम था द वर्ल्ड नीड्स बेटर। संयुक्त राष्ट्र की बहुत सारी बैठकें होती रहती हैं, उसमें जो 2006 की बैठक हुई थी, बैठक के अंत में कुछ देशों ने मिल करके इस परिकल्पना को आगे बढ़ाने की कोशिश की और इसी क्रम में ब्रिक यानी ब्राज़ील, रसिया, इंडिया और चाइना, इन्होंने एक 2009 में रूस के एक शहर में इस बैठक को आयोजित किया। उस शहर का नाम है येकातेरिनबर्ग। यहाँ पर BRICS की पहली बैठक हुई और अगले ही साल इसमें जो है साउथ अफ्रीका को जोड़ लिया गया, तब ये बना BRICS, यानी एस इसमें और ऐड हो गया। दुनिया में बहुत सारे संगठन हैं, जी टेन है, जी ट्वेंटी है, आसियान है, यूनाइटेड नेशन है, सार्क है, इस तरह के जो बहुत सारे संगठन हैं, उसी संगठनों की तरह ये BRICS है। लेकिन इसमें जो विकासशील देश हैं उन्होंने मिल करके इस परिकल्पना को वो किया और 2014 में इन्होंने मिलकर अपना एक बैंक भी बनाया जिसको हम BRICS बैंक बोलते हैं या न्यू डेवलपमेंट बैंक भी बोलते हैं। इस बैंक के द्वारा इसके सदस्य देशों को इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए या कभी आवश्यकता पड़ने में फंड मुहैया कराने की बात की गई। आज BRICS चर्चा में क्यों है? देखिए, इसमें छह नए देश शामिल किए जा रहे हैं, जिनमें देशों में है अर्जेंटीना जो कि अमेरिकी देश है, उसके बाद है ईरान, सऊदी अरब, यूएई, इथोपिया और इजिप्ट। ये छह देश इसमें शामिल हो रहे हैं और इसमें इन छः के छः देशों की कुछ ना कुछ अपनी विशेषता है। जैसे अगर हम बात करें सऊदी अरब और संयुक्त अरब अमीरात, यहाँ पर तेल का बहुत भंडार है और अधिकतर देशों की इकोनॉमी में तेल का बहुत महत्वपूर्ण रोल अदा होता है। उसके अलावा ईरान है, ईरान बहुत पुरानी सभ्यताओं में से एक है। अर्जेंटीना जो कि फुटबॉल के लिए प्रसिद्ध है, और इसी तरह से इथियोपिया और मिस्र। ये छः के छः देश जब इसमें शामिल हो जाएंगे तो हो सकता है आने वाले समय में इसका नाम बदल जाए, क्योंकि जब शुरू में देश शामिल किए गए थे तो उनके अल्फ़ाबेट के हिसाब से बी आर आई सी और एस भी शामिल कर लिया, लेकिन अब इतने सारे हो गए तो कई समय तक तो ऐसा अल्फ़ाबेट वो किया जा सकता है, लेकिन आगे शायद संभव ना हो उसका कोई और नाम रख दिया जाए।
अब ये जो देश है ये एक विश्व की अर्थव्यवस्था का बहुत बड़ा हिस्सा रखते हैं, बहुत बड़ी पॉपुलेशन यहाँ पर है और इसके अलावा कई सारी ऐसी चीज़ें हैं जिससे ये देश अगर यूनाइट होते हैं या अपनी एक करेंसी चला लेते हैं, क्योंकि अभी आपने देखा था कि जब रूस यूक्रेन युद्ध हुआ था तो एक स्विफ्ट नाम की एक संस्था होती है जिसको हम society for world wide interbank financial telecommunication, यानी ये फाइनेंशियल टेलीकम्युनिकेशंस करती है, वित्तीय संदेशों को एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाती है। और रसिया को बैन कर दिया गया था, रसिया को उस समय काफ़ी प्रॉब्लम हुई थी, तो रसिया ने चाइना के जो इंटरनेट ट्रांसफ़र करने के जो सॉफ्टवेयर है, जो सिस्टम है, उसका यूज करके अपनी अर्थव्यवस्था को आगे बढ़ाया था। जब ये देश शामिल हो जाएंगे, और ये देश शामिल होंगे जनवरी 2024 से, इसकी घोषणा कर दी गई है और इसमें 23 देशों ने आवेदन किया था, तो उन आवेदनों में 6 देशों को शामिल कर लिया गया है। अगर ये देश शामिल हो जाएंगे तो ये ग्रुप बहुत बड़ा आर्थिक ग्रुप हो जाएगा। इस ग्रुप के बीच में व्यापार करने की संभावनाएं बहुत बढ़ जाएंगी। आवश्यकता पड़ने पर एक देश दूसरे देश की मदद भी करेगा। पर इसमें ऐसा भी है कि और भी देश जो शामिल होना चाहते हैं तो उन देशों को शामिल होने में जो वर्तमान के देश है उसमें से कुछ विरोध करते हैं उनके आपसी प्रतिद्वंद्विता की वजह से, जहां पर आपस में दो देशों के बीच में वॉर चल रही है। और इसी तरह से फ्रांस और पाकिस्तान ने भी अप्लाई किया था, लेकिन फ्रांस का विरोध रसिया ने किया और पाकिस्तान का विरोध भारत ने किया। तो इस तरह से देखा जाए बहुत ही बड़ा ये ग्रुप बन गया है और आने वाले समय में इसकी महत्ता बहुत हो जाएगी। और विकास के नाम पे, सतत विकास के नाम पे, आर्थिक विकास के नाम पे ये सब चीज़ें यहाँ देखने को मिलेंगी। तो आशा करता हूँ आपको BRICS समझ में आ गया होगा और BRICS के फ़ायदे भी आपको समझ में आ गए होंगे। तो आने वाले और भी इसी तरह के वीडियो देखने के लिए आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे समय पर आपको नोटिफिकेशन मिले। उसके लिए आपको बेल आइकन दबाना होगा। Thank you so much.